नमस्कार so welcome back to your own channel Wealth SaGa fifth of November 2024 Tuesday का दिन और गिफ्ट Nifty आज भी आपको नेगेटिव ओपनिंग शो कर रहा है 38 पॉइंट्स की। But I want your attention to be drawn towards the level at which Gift Nifty is trading which is 24,083 जो कि कल की क्लोजिंग से अप्रॉक्सीमेटली अप्रॉक्सीमेटली 80-90 पॉइंट्स प्लस है। लेकिन दोस्तों कल के दिन क्या वॉलेटिलिटी थी यूएस मार्केट में? डाउ जोन्स 400 पॉइंट गिरा आधे घंटे के अंदर, फिर उसके बाद 200-250 पॉइंट की रिकवरी। भाई वहाँ पर यूएस में प्रेसिडेंट के इलेक्शन है आज के दिन, सो मार्केट में वॉलेटिलिटी होना तय है। भाई इंडिया में जब प्राइम मिनिस्टर के वाले इलेक्शन होते हैं, जनरल इलेक्शंस होते हैं, पीएम कैंडिडेट इलेक्ट होना होता है, तो किस तरह की वॉलेटिलिटी होती है और माहौल होता है, तो सिमिलर काइंड ऑफ माहौल आप यूएस में इमेजिन करिए। फिलहाल दोस्तों बात करें हम लोग निकाई की, सो निकाई इज़ 451 पॉइंट्स पर प्लस और हैंगसेंग में 158 पॉइंट्स डाउन। मतलब हर जगह उथल पुथल है, वॉलेटिलिटी है और इस वॉलेटिलिटी में जो अच्छी क्वालिटी ऑफ stocks हैं उनको उठाने का मौका, उनको एक्यूमुलेट करने के मौका मिस नहीं करना है। मैं आपको कॉन्स्टेंटली रिमाइंड करता रहता हूँ, मोटिवेट करता रहता हूँ, बाकी आपकी मर्जी है। टॉप गेनर्स के बारे में बात करें, इन्फो एज कल के दिन चार परसेंट ऊपर था। पीएनबी हम लोगों ने मुहूर्त ट्रेडिंग सेशन में भी डिस्कस किया था, कल मॉर्निंग में भी आपको याद दिलाया था, it was up three percent, almost close to three percent. M N M two and half percent up, Tech Mahindra was two percent up. अब दोस्तों यहाँ पर ये चीज़ ध्यान रखनी है, जो स्टॉक पिछले करीब पंद्रह दिनों से पॉजिटिव है वहाँ पर थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट बुक, अगर आप ट्रेडर हैं तो ऑफकोर्स, इन्वेस्टर हैं तो कोई मतलब ही नहीं है। अब तो जैसे कि टेक महिंद्रा है, टेक महिंद्रा को हम लोगों ने around ten days twelve days back अपनी पोजीशन को क्रिएट किया था और वहाँ से stock has risen significantly. Top losers के बारे में बात करें, Vodafone Idea was again down six and half percent, P V R five percent, Aditya Birla Fashion four and half percent, Hero MotoCorp four percent. कल शाम को हीरो मोटोकॉर्प के चार्ट को भी हमने स्टडी किया था और इसके इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन को भी डिस्कस किया था। I am sure आपने उसको देखा होगा इवनिंग में आपको। कमोडिटी सेक्शन के बारे में बात करें, गोल्ड ऑलरेडी हाई हो चुका है, 78,000 के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। सिल्वर अपने वन लाख से थोड़ा सा रिट्रेस कर रहा है, लेट इट रिट्रेस. अभी यहाँ पर कोई भी वैल्यू इन दोनों में नहीं है, there is no value at all. इस समय घुसने का I find no reason why anybody should enter at these prices. Currency section के बारे में बात करें, इंडियन रूपी की तो हालत ही ख़राब हो रखी है। डॉलर के अगेंस्ट एक डॉलर जो कि अभी दो तीन साल पहले ट्रेड कर रहा था सेवेंटी फोर रुपीज़ पे, सेवेंटी थ्री रुपीज़ पे, सेवेंटी टू रुपीज़ पे, जो कि अभी एट्टी फोर रुपीज़ पर डॉलर हो गया है। जिस तरीके की गिरावट हो रही है दोस्तों, अगले आने वाले दो तीन सालों के अंदर हंड्रेड रुपीज़ पर डॉलर पहुंचने वाला है। That's very sorry state. इसके अलावा Indian rupee was also looking weaker against euro, against Great Britain pound and Japanese yen. वही बात करें हम लोग इंपॉर्टेंट लेवल्स की, Nifty फिफ्टी में कल के दिन गिरावट थी 309 पॉइंट की, मैसिव। इस 24,000 के नीचे क्लोजिंग हुई है। आज के दिन में भी थोड़ा मोड़ा पुल बैक दिखाई पड़े, लेकिन मामला वीक ही बना हुआ है। और दोस्तों 24,000 के नीचे आ, के लेवल पे 23,800 और ब्रीच करता है तो 200 पॉइंट की गिरावट और दिखाई पड़ सकती है। लेकिन इस प्रकार जिस प्रकार की ओपनिंग हो रही है, ऐसा लग रहा है कि मार्केट मार्केट एक पुल बैक करने की कोशिश कर रही है, लेकिन दोस्तों धोखे में नहीं आने का। मार्केट का जो चार्ट स्ट्रक्चर है वो अभी भी वीक ही है और गिरावट की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। इनफैक्ट Bank Nifty में तो 2000 पॉइंट्स की गिरावट खुल गई है। क्लोजिंग हुई थी कल के दिन 51,215 की, समहाउ उसने 15,000 के लेवल को मैनेज किया। आज के दिन ब्रीच करता है तो 51,000 के नीचे सीधे सीधे दो ढाई हज़ार पॉइंट की गिरावट, मतलब 48,500 तक के लेवल्स एक्सपेक्ट करने चाहिए in due course of time. ऐसा नहीं है कि आज के दिन ही हो जाएंगे 2000 पॉइंट की गिरावट, बट हाँ 450, 459 पॉइंट्स की गिरावट के बाद ये बात क्लियर हो गई है Bank Nifty में कि मामला वीक है। कल के दिन भी एफ I S ने सेलिंग ही करी थी 4329 करोड़ की, डी एस की तरफ से बाइंग थी 2936 करोड़ की। एफ I S तो सेलिंग कर रहे हैं, उसमें कोई नई चीज़ तो है नहीं। विक्स के बारे में बात करें तो विक्स भी बढ़ गया है फ्रॉम 15.9 टू 16.69 और मैंने आपको बता भी रखा है 15 के ऊपर विक्स का जाना मार्केट के लिए बहुत हानिकारक है। गुड न्यूज़ के बारे में बात करें, R V N L six hundred twenty five crore का नया उनको ऑर्डर मिला है। इसके अलावा के ई सी कल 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 कुछ बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट आया है, जिसमें कि के ई सी के रिजल्ट 53% अप है, रेवेन्यू 13.7% ऊपर है। लेकिन के ई सी से इस प्रकार के रिजल्ट्स की ही उम्मीद थी। रिजल्ट्स कहाँ पे एक्सपेक्टेशन से बेटर आए हैं वो हैं A B B. Profit is up 22%, revenue थोड़ा सा कम रहा बट मार्जिन में भी एक्सपेंशन है, प्रॉफिट्स में भी ग्रोथ है, रेवेन्यू भी बढ़ा है। So you must keep an eye on A B B. इसके अलावा पी जी एच एच के रिजल्ट्स के बारे में बात करें, प्रॉफिट इज अप 26% और ये प्रॉफिटेबिलिटी क्यों बढ़ी है? क्योंकि मार्जिन्स में अच्छा एक्सपेंशन है, रेवेन्यू तो उतना नहीं बढ़ा है लेकिन मार्जिन्स में एक्सपेंशन की वजह से प्रॉफिटेबिलिटी आपको ज़्यादा दिखाई पड़ रही है। इसके अलावा रेमंड्स प्रॉफिट 112% ऊपर, रेवेन्यू 122% ऊपर। जब से ये रियलिटी के बिजनेस में घुसे हैं, they have made money like anything. Afcons Infra, Goldman Sachs, Jupiter India, Nomura ने 2.7% का स्टेक बाय किया है इन एफकॉन्स इंफ्रा। और जैसा कि हम लोग ने इसका एड वीडियो बनाया था, Afcons Infra is into infrastructure building, जिसमें कि ये गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स को काफ़ी अंडरटेक करते हैं। इसके अलावा ट्रेंट में सिद्धार्थ योग जो इन्वेस्टर हैं वो फिर से उन्होंने 0.33% का स्टेक बाय किया है। बहुत ही एग्रेसिव है ट्रेंट को लेकर के, मतलब I am pretty confident, he is also very confident about the Trent story. Maruti ने ई विटारा की नई ईवी इलेक्ट्रिकल व्हीकल लॉन्च किया है और मारुति पे नज़र रखिए भाई, क्योंकि बहुत समय के बाद उन्होंने ई व्हीकल पे जोर देना शुरू किया है। इसके अलावा एफकॉन्स ipo लिस्ट हो चुका है और कल के दिन, और जो जिसने खरीदना है उसने खरीद लिया है। पूरे रिजल्ट्स के बारे में बात करें, ग्लैंड फार्मा के रिजल्ट्स पूरे आए हैं, I R C T C से अच्छे रिजल्ट्स की एक्सपेक्टेशन है बट समहाउ अच्छे रिजल्ट्स तो आए नहीं हैं।
एवरेज ही रिजल्ट्स हैं। जेके पेपर का तो प्रॉफिट ऑफिट सब गिर गया है, तो this is something which is problematic. जो इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स आज के दिन आने हैं उसमें doctor Reddy's, Titan, GAIL, PP Fintech, Berger, Manappuram finance, Mankind pharma, Mazagon Dock, Aptus, CCL products, Fortis, JK tyre, Max health, Raymond पे नज़र रखो। इस रेमंड ऑलरेडी इज डन। बाकी I think these results Waaree renewable के आज के दिन रिजल्ट्स आने हैं, टिमकेन और एस जे वी त्रिवेणी, वंडरला, इन सब के रिजल्ट्स आज के दिन आने हैं। कल के दिन जो इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स थे ऑलरेडी मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिए हैं। कल के दिन बाटा के रिजल्ट्स इंटरेस्टिंगली काफ़ी अच्छे आए थे, अमर राजा के रिजल्ट्स तो एवरेज ही थे। सो जो अच्छे रिजल्ट थे वो that I have discussed with you, so you can keep an eye on Bata, Raymonds today. इसके अलावा keep an eye on auto stocks today, keep an eye on railway stocks and realty stocks today. इसके अलावा if you want to join us, if you want to know कि हम लोग कहाँ पर क्या स्टडी कर रहे हैं and what all are we trading so that you can learn, then link is in description, you can make use of that. आप free of cost demat account भी ओपन कर सकते हैं, अपने आप को ipo रेडी भी कर सकते हैं, and of course you can be part of our family for lifetime. See you there, bye bye for now.